आज हम आप लोगों को बताते हैं, multiple folder कैसे बनाते हैं, multiple मतलब एक साथ कई सारे folder बनाना, एक एक folder तो सभी लोग बना लेते हैं, कि control, shift, end किया, shortcut की से बना लिया, या right button क्लिक करके new पे गया और यहाँ पे folder बना लिया, इस तरीके तो सभी लोग बनाते हैं, पर आज हम आप ल लेंगे, यह देखो, notepad टाइब कर लिया, notepad टाइब किया, और इसको ok कर लेते हैं, ok करने के बाद यहाँ पी notepad open हो गया, notepad open पे हम कोई भी नाम लिग रहे हैं, थोड़ा font size छोटे हैं, आप लोग थोड़ा बड़े करके दिखाते हैं, और यहाँ पे हमने size थोड़ा थोड़ा size ले लिया, और जिस नाम से folder बनाना चाहते हैं, उन नाम डाल देंगे, जिसे हमने एक folder का नाम अमित रखा, इसके बाद भी space देना है, space देना ज़रूरी है, जो space नहीं देंगे तो दिक्कत होगी हमको, folder जिसे अलग-अलग बनाते हैं, तो space भी देना पड़ेग दूसरा नाम है, रामू ले लिया, अब आप लोग जिस नाम से चाहें, उस नाम से बना सकते हैं, फिर space दिया हमने, next नाम है, सुनील, कोमल, सोनू, यह हमने अलग-अलग नाम से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच folder बना रहे हैं, एक साथ, ठीक ना, पाँच नाम ल लाएंगे, space, फिर यहां पर हम लिखेंगे, MD, यहां पर MD लिखना वस्यक है, MD लिखेंगे, और यहां पर फिर space देंगे, MD के पास, फिर इस फाइल को उपनी सेव कर लेते हैं, फाइल पर गए, save as किया, save as करने के बाद जो फाइल सेव कर रहे हैं, यह आप लोग दिखा द हैं, जिसे यहां पर हमने सीफा लिख दियां, यह, dot, b, a, t, जब फाइल सेव करेंगे, तो dot, b, a, t, यह लिखेंगे, यहां पर लिखना बहुत जरूरी है, तो यह, save कर देंगे, save करने के बाद, यह, notepad को close कर दिया, तो यहां पर देखेंगे, यह सीफा नाम से देख हमा या मित का, सोनु का, कोमल का, सुनील का, इस तरीके से एक साथ हम multiple folder बना सकते हैं, अगर यह वीडियो मारी पसंद आयो आप लोगों को, इसे like करें, share करें, और subscribe करें, और इसी तरीके के नए-ने technical जानकारी के लिए, या computer course पढ़ने के लिए, basic का course है, यह आंगे भी वीडि बना के देते रहेंगे, आप लोगो बस subscribe करें चैनल को, और नए-ने वीडियो देखें, तन बाद